हेलो दोस्तों, आज है इकतीस मई 2021 और इकतीस मई 2021 से जितने भी हरियाणा के current affair क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट भी पढ़ेंगे। लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन है और आप इस current affair की PDF फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा सरकार किस योजना के तहत कोविड से अनाथ हुए बच्चों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह देगी? तो किस योजना के तहत दिए जाएंगे? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत दिए जाएंगे पच्चीस सौ रुपये प्रति माह जिन भी बच्चों के माता पिता कोविड बीमारी के कारण उनकी मृत्यु हो गई है। अब पढ़ लेते हैं दोस्तों और क्या दिया जाएगा। अठारह वर्ष तक पच्चीस सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा, बारह हज़ार रुपये हर साल के लिए अन्य खर्चों के लिए दिया जाएगा और इन बच्चों का आवर्ती जमा खाता भी खोला जाएगा और जो भी लड़कियां हैं उनके लिए कस्तूरबा गांधी बाल विद्यालय में निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी और इनका भी खाता खोलकर इक्यावन हज़ार रुपये विवाह शगुन के समय इन्हें दिया जाएगा समेत ब्याज के। अब दोस्तों जिक्र योजनाओं से संबंधित हुआ तो हरियाणा की प्रमुख योजनाएं देख लेते हैं जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देवी रूपक योजना की शुरुआत 25 सितंबर 2002 को हुई थी। देवी रक्षक योजना की शुरुआत 2 अक्टूबर 2003 को। बेरोजगारी भत्ता योजना 2004 को शुरू किया गया था। मिड डे मील योजना 15 अगस्त 2004 को। डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्र योजना 2005 में शुरू की गई थी। दोस्तों ये सभी इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं जो पूछी जा चुकी है और बार बार पूछी जाती है। वन नीति योजना 2006 में, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी विवाह शगुन योजना 14 मई 2005 को, आपकी बेटी हमारी बेटी योजना 8 मार्च 2015 को, सीएम विंडो योजना 25 दिसंबर 2014 को। बहादुरगढ़ हरियाणा का प्रथम ब्लॉक बना था जहां पर सीएम विंडो केंद्र की शुरुआत की गई थी। स्वच्छ हरियाणा स्वच्छ भारत अभियान 1 नवंबर 2014 को, मेरा पानी मेरी विरासत योजना 6 मई 2020 को और इस योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया मनिका श्योकंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में हरियाणा के कितने हेक्टेयर तालाबों में मछली पालन होता है? तो हरियाणा के कितने हेक्टेयर तालाबों में वर्तमान में मछली पालन का कार्य होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एक, तो सत्रह हज़ार चार सौ चौवन पॉइंट पाँच आठ हेक्टेयर तालाबों में हरियाणा में वर्तमान में मछली पालन होता है। दोस्तों पढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में केवल अट्ठावन हेक्टेयरों में ही मछली पालन होता था, लेकिन अब बढ़कर देखो कितना हो गया है, सत्रह हज़ार चार सौ चौवन पॉइंट पाँच आठ हेक्टेयर तालाब। देश में यानी कि भारत देश में हरियाणा औसतन वार्षिक मछली उत्पादन प्रति इकाई क्षेत्र में दूसरे स्थान पर है और राज्य में औसतन वार्षिक मछली उत्पादन सात हज़ार किलोग्राम होता है, जो कि राष्ट्रीय औसतन के मुकाबले उनतीस सौ किलोग्राम के प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आता है। अब दोस्तों इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
झींगा मछली कल्चर के लिए लवणता प्रभावित क्षेत्र विकसित करने के लिए भिवानी के गरबा गांव में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा और मछली पालकों के लिए करनाल और चरखी दादरी में दो बड़े फिश फीड मिल प्लांट भी लगेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस खिलाड़ी की ओलंपिक की बेहतर तैयारी के लिए केटीजी मशीन लगाई गई है? तो किस खिलाड़ी के लिए लगाई गई है हरियाणा के? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो नीरज चोपड़ा के लिए। दोस्तों पढ़ लेते हैं है क्या। दोस्तों ये कुछ इस प्रकार की होती है केटीजी मशीन। अब जान लेते हैं क्या ये नीरज चोपड़ा ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं और जो शिवपाल सिंह है ये अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं। इन दोनों के लिए एन आई एस पटियाला में एक विशेष स्ट्रेंथ बिल्ड मशीन लगाई गई है। इस मशीन का नाम है क्राफ्ट ट्रेनिंग जेराट, जिनकी केटीजी कहते हैं, और इसका जर्मनी भाषा में इसका मतलब है मजबूती बढ़ाने वाली ट्रेनिंग मशीन। और इसे भाला फेंक एथलेटिक अपनी मजबूती और रफ्तार बढ़ा सकते हैं इस मशीन के तहत। और जर्मनी और चीन के बाद भाला फेंक खिलाड़ियों की मजबूती और रफ्तार बढ़ाने के लिए विशेष मशीन हासिल करने वाला भारत पूरे विश्व का तीसरा देश बन गया, इसलिए आपके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। दोस्तों अब जिक्र नीरज चोपड़ा का हो तो उसके बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जान लेते हैं इसके बारे में भी। नीरज चोपड़ा का बिलोंग करते हैं पानीपत के खंडरा गांव से। जन्म हुआ था चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ सतानवे को। खिलाड़ी कौन से? तो जैवलिन थ्रो या भाला फेंक। और कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। एशियन गेम्स में भी गोल्ड मेडल जीत चुके हैं 2018 में। अर्जुन अवार्ड मिल चुका 2018 में। और नीरज चोपड़ा के जीवन पर डॉक्यूमेंट्री भी बनाई जाएगी। नंबर चार है, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, तो विकास बहल को। अब जान लेते हैं इनके बारे में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अनुच्छेद 224 की उपधारा एक के तहत विकास बहल को हरियाणा एवं पंजाब हाईकोर्ट का अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया है। अब दोस्तों पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के बारे में पढ़ लेते हैं। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की स्थापना 20 मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को लाहौर में की गई थी, इसलिए इसे लाहौर हाईकोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। और आज़ादी के बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसकी स्थापना शिमला में की गई थी। इसके अंतर्गत पंजाब, हिमाचल प्रदेश व दिल्ली क्षेत्र शामिल किया गया था, क्योंकि तब तक हरियाणा का नाम अलग राज्य के रूप में विकसित नहीं हुआ था। सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचपन को इसे शिमला से चंडीगढ़ में शिफ्ट कर दिया और फिर एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसे पंजाब एवं हरियाणा के लिए एक संयुक्त हाईकोर्ट के रूप में स्थापना की गई थी। और वर्तमान में इसके चीफ जस्टिस रविशंकर झा है, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस विभाग ने दोस्ती का हाथ फोन से बात नामक योजना की शुरुआत की है? तो किस विभाग द्वारा या परिषद द्वारा इसकी शुरुआत की गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद द्वारा। अब जान लेते दोस्तों यह है क्या। पंचकूला के उपायुक्त एवं जिला बाल कल्याण अध्यक्ष मुकेश आहूजा ने बताया कि हरियाणा राज्य बाल कल्याण परिषद व जिला कल्याण केंद्र ने दोस्ती का हाथ फ़ोन से बात एक महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है। इस योजना के तहत कोरोना महामारी के दौर में घरों में रहने वाले बच्चों को मानसिक रूप से पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव को कम करने का कार्य किया जाएगा। और हरियाणा राज्य बाल्या बाल कल्याण परिषद की स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को, मुख्यालय चंडीगढ़ में, महासचिव है प्रवीण अत्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार ने कोविड आपातकाल ऋण के लिए कितने करोड़ का कोष स्थापित किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो पाँच सौ करोड़ रुपए का। अब जान लेते इसके बारे में। सरकार ने प्रदेश में कोविड मरीजों को दवाइयाँ, ऑक्सीजन एवं अन्य चिकित्सा सुविधा आपूर्ति कराने के लिए नए एवं पुराने उद्योगियों यानी कि उद्योगपतियों के लिए हरियाणा कोविड आपातकाल ऋण योजना शुरू की है और इस योजना के तहत 500 करोड़ रुपए का कोष स्थापित किया है। इस योजना के तहत सरकार वर्तमान में कार्यरत व्यवसायियों को राज्य में उक्त परियोजना यानी कि जो भी परियोजना है इनको पूरा करने के लिए कुछ छूट या इकाइयाँ स्थापित करने में मदद करेगी। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते इससे रिलेटेड मिलते जुलते। हरियाणा सरकार ने विधेयक पेश करके प्रदेश में इमरजेंसी बजट की सीमा को दो सौ करोड़ रुपए से बढ़ाकर एक हज़ार करोड़ रुपए कर दिया है और आकस्मिक निधि अधिनियम में सरकार ने संशोधन करके यह काम किया है। आपको याद रखना है, इमरजेंसी बजट सीमा को दो सौ करोड़ से बढ़ाकर एक हज़ार करोड़ रुपए कर दिया है। और हरियाणा का बजट 12 मार्च 2021 को पेश किया गया था वित्त मंत्री मनोहर लाल के द्वारा। और कितना गया किया गया था तो कुल बजट एक पॉइंट पाँच लाख करोड़ रुपए और पिछले वर्ष के बजट से तेरह प्रतिशत अधिक है। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा के किस जिले के शूटर संजीव राजपूत टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे? दोस्तों मैंने कल भी आपको बताया था हरियाणा के 19 खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक 2021 में भाग लेने वाले हैं और मैं आपको हर ओलंपिक के जीवन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता रहूँगा। तो कल मैं कल मैंने नीरज चोपड़ा के बारे में बताया था, आज संजीव राजपूत के बारे में बात करते हैं। तो ये यमुनानगर जिले से बिलोंग करते हैं। अब जान लेते हैं इनके बारे में। दोस्तों ये संजीव राजपूत, पढ़ लेते हैं इनके बारे में। संजीव राजपूत का जन्म 5 जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को जगाधरी यमुनानगर में हुआ था। अठारह वर्ष की आयु में भारतीय नौसेना में जवान हुए थे, इनकी ज्वाइन हुए थे और 2014 में मास्टर चीफ पेटी ऑफिसर से रिटायर्ड हो चुके हैं। और ये संजीव राजपूत 50 मीटर राइफल कैटेगरी में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये तीसरी तीसरी बार ओलंपिक में भाग लेने वाले हैं। पहली बार भाग लिया था दो हज़ार आठ बीजिंग में, दूसरी बार 2012 में लंदन ओलंपिक में। और के इनके कुछ अंतर्राष्ट्रीय पदक जीत चुके हैं, उनके बारे में पढ़ लेते हैं। 2004 में इन्होंने इस्लामाबाद में हुए सैफ गेम्स में तीन स्वर्ण पदक और एक रजत पदक जीता था। 2006 में दोहा कतर में हुए एशियन गेम्स में कांस्य पदक जीत चुके हैं। 2010 में चीन में हुए एशियन गेम्स में रजत पदक जीत चुके हैं।
और 2011 में चीन के चांगवान में अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज खेल महासंघ द्वारा आयोजित विश्व कप में स्वर्ण पदक भी जीत चुके हैं। 2014 में इंचोंग दक्षिण कोरिया में हुए एशियन गेम्स में कांस्य पदक और 2018 में एशियन गेम्स में 50 मीटर राफेल में ये पोजीशन में रजत पदक जीता था। और 2019 में इन्होंने आईएसएसएफ की ओर से आयोजित शूटिंग वर्ल्ड कप में रजत पदक जीता था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में हरियाणा खाद्य एवं सार्वजनिक क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में हरियाणा खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों की मदद के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो मेरा राशन ऐप के तहत सहायता से कोई भी प्रवासी मजदूर इस ऐप की सहायता से अपने हरियाणा में भी राशन ले सकता है। और दोस्तों, हरियाणा सरकार ने हरियाणा के खिलाड़ियों के लिए खेलो हरियाणा ऐप भी लॉन्च की है। ऐप से संबंधित क्वेश्चन था इसलिए बता दिया। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के किस जिले का एक जिला उत्पाद योजना के तहत खट्टे फल के लिए चयन हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा भिवानी में फतेहाबाद का। पानीपत का हुआ गाजर के लिए, कुरुक्षेत्र का हुआ है आलू के लिए, सिरसा का हुआ कीनू के लिए। और आपको जल्द ही एक या दो दिन में इसकी संपूर्ण वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों, रिवीजन टाइप शुरू हो गए। हमने जो क्वेश्चन पढ़े उनका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चन अच्छी तरह से याद रह सके। हरियाणा सरकार ने किस योजना के तहत कोविड से अनाथ हुए बच्चों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह देगी? तो मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा के किस खिलाड़ी की ओलंपिक की बेहतर तैयारी के लिए केटीजी मशीन लगाई गई है? तो नीरज चोपड़ा की तैयारी के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन है, हाल ही में हरियाणा के कितने हेक्टेयर तालाबों में मछली पालन होता है? तो सत्रह हज़ार चार सौ चौवन पॉइंट पाँच आठ हेक्टेयर में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो विकास बहल को। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा के किस विभाग ने दोस्ती का हाथ फोन से बात नामक योजना की शुरुआत की है? तो ये हरियाणा राज्य बाल कल्याण विभाग या परिषद द्वारा। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा सरकार ने कोविड आपातकाल ऋण के लिए कितने करोड़ रुपए का कोष जारी किया है? तो पाँच सौ करोड़ रुपए का। और हरियाणा सरकार ने हरियाणा की इमरजेंसी बजट सीमा को दो सौ करोड़ रुपए से बढ़ाकर एक हज़ार रुपये कर दिया, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा के किस जिले के शूटर संजीव राजपूत टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे? तो यमुनानगर के जगाधरी से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में हरियाणा खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है? तो मेरा राशन ऐप लॉन्च की है। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के किस जिले का एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत खट्टे फल के लिए चयन हुआ? तो भिवानी व फतेहाबाद का। दोस्तों, लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा सरकार आदि बद्री में बनने वाले किस नदी पर के डैम पर बिजली संयंत्र स्थापित करेगी? उस नदी का उद्गम स्थल क्या है और कितने जिलों से गुजरती है? तो बहुत से बच्चों ने राइट आंसर दिया। थैंक यू सो मच उनका आंसर देने के लिए। और मैं आपको इसमें डिटेल के साथ बताता हूँ। तो ये डैम बनेगा सरस्वती नदी पर और इसी नदी पर बिजली संयंत्र स्थापित करेगी हरियाणा सरकार। दोस्तों, ये नदी वर्तमान में लुप्त हो चुकी है, लेकिन हरियाणा सरकार इसे पुणे से जीवित करने में लगी हुई है। और इस नदी का उद्गम स्थल कहाँ था? तो ये हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले से निकलती है और ये हरियाणा के दो जिलों से गुजरती है। ये यमुनानगर के आदि बद्री से हरियाणा में प्रवेश करती है और वहाँ से कुरुक्षेत्र के पिहोवा में एक, कुरुक्षेत्र के पिहोवा तहसील में एक अरुणाय गांव है और अरुणाय गांव में एक सैनिसा झील है, जहाँ पर ये सैनिसा झील में गिरती है और वहाँ से घग्गर नदी में मिल जाती है। ये भी आपको याद रखना है। और इसी सरस्वती के नाम से हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव भी मनाया जाता है। और पहला अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव बनाया गया था 2018 में और अब की बार 2021 में ये चौथा था और ये 14 फरवरी से 16 फरवरी तक ये चौथा अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव बनाया गया था। और इस महोत्सव की शुरुआत कहाँ से होती है? तो इसकी शुरुआत होती है आदि बद्री यमुनानगर से और समापन होता है पिहोवा कुरुक्षेत्र से। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट दोस्तों, आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार के नए विभाग नागरिक संसाधन सूचना विभाग का जिम्मा किसे सौंपा हरियाणा सरकार ने? दोस्तों, अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ के बारे में लिख कर देखते हैं लंबे समय तक याद रहती है और वह आने वाले एग्जाम में हमें हेल्प ही करती है। तो प्लीज़ कमेंट जरूर करना और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।